Welcome back students, आज की अपनी इस वीडियो में हम exercise 3.1 को discuss करेंगे इस exercise के लिए जो basic introduction है वो हम पहली वीडियो में पढ़ चुके हैं अगर वो आपने नहीं देखा है तो यहाँ click करके वो basic introduction आप देख सकते हैं यहाँ पर हम शुरू करते हैं question 1 के साथ If A is equal to में यह हमें एक matrix दे रखी है तो इस matrix से related कुछ questions के answer हमें यहाँ देने हैं सबसे पहला the order of matrix तो जो order है वो किसके equal होता है order is equal to number of rows multiply by number of columns number of rows को हम number of columns से multiply कर दें तो हमें उसका order मिल जाता है यहाँ पर rows कितनी है 1,2,3 तो यहाँ number of rows है 3 और number of columns है हमारे पास 4 यानि जो इसका order है वो हो गया 3 cross 4 quite simple केवल आप पहले number of rows को count कर ले after that आप number of columns को count कर ले second question है the number of elements number of elements निकालने के लिए एक तो तरीका है कि आप उन्हें physically गिल ले कि कितने matrix में हैं वो एक सही तरीका है बट कैई बार ऐसा हो जाता है कि वो matrix आपको नहीं देता वो बोलेगा किसी matrix का order 6 cross 4 है और उस matrix में कितने element होंगे आप बताईए और matrix आपको नहीं दी तो फिर क्या करेंगे कि हमें matrix की जरूरत नहीं होती number of elements बताने के लिए हम केवल order को multiply कर लेते हैं और order को multiply करने पर जो value मिलती है उतने ही हमारे पास उसमे number of element होते हैं तो order दे रखा है multiply कर लेंगे number of elements मिल जाएंगे third है write the elements हमें ये elements लिखने हैं कि इनकी value क्या होगी सबसे पहले a13 यानि पहली row तीसरा column first row तो ये है third column है ये one ये two ये three first row third column में ये element आ रहा है a13 element is one nine second one is a21 यानि second row first column तो second row first column यहां पे आ रहा है 35 this is 35 इसके बाद है a33 यानि की third row third column तो third row third column यानि की minus का 5 a24 यानि second row fourth column तो second row fourth column is 12 तो यहां आ गया 12 इसके बाद a23 यानि second row third column तो second row third column is 5 by 2 ये सभी elements हमें यहां पर लिखने थे और ये था इसका third question तो easy easy type के question उसने यहां इस matrix से related हमसे पूछ रखे थे key point mind में रखना है कि order को multiply करके number of elements हमें मिल जाते हैं इसके बाद question 2 है if a matrix has 24 elements what are the possible orders it can have एक matrix के पास 24 elements हैं ये उसने बता दिया कि जो भी matrix है उसके पास 24 elements हैं तो उसके क्या क्या possible orders बन सकते हैं what are the possible orders it can have तो जरा समझे हम जानते हैं कि अगर किसी matrix का order मान लीजिए 2 cross 3 है तो उसके element 6 हैं तो ऐसे कितने pair आप बना सकते हो कि जिनका product 24 आ जाए वही इसके possible orders हो जाएंगे तो यहाँ पर हम लिखते हैं possible orders तो इसके possible orders क्या हो जाएंगे जरा चेक करिए एक तो हम बना सकते हैं 1 into 24 और 24 into 1 यानि एक row और 24 columns ले ले 24 rows या 1 column ले ले ये possible order हो सकता है फिर इसके बाद हम ले सकते हैं 2 into 12 24 हो जाएगा या और 2 into 12 है तो 12 into 2 भी आप ले सकते हो क्योंकि आप 2 row 12 columns ले लो 12 rows 2 columns ले लो इसके बाद आप लिख सकते हो 3 into 8 और 8 into 3 ये order बना सकते हो इसके बाद आप बना सकते हो 4 into 6 6 into 4 इसके बाद फिर से 8 into 3 हम वो बना चुके हैं तो ये हो जाएगा आपको ये इसके possible orders बन पाएंगे ultimately आपको वो numbers देखने हैं जिनका product 24 हो सकता है उनका reverse भी वहाँ पे होगा जैसे 1 into 24 बना रहे हो तो 24 into 1 की भी matrix आप बना सकते हैं इसके बाद अगर उसके पास 13 elements हो जाएं what if it has 13 elements तो कोई ऐसे दो numbers हैं जिनका product 13 आ जाए तो आप समझेए if it has 13 elements possible orders possible orders क्या हो जाएंगे हमारे पास जरह देखिए 1 into 13 और 13 into 1 केवल ये ही दो order बन पाएंगे क्योंकि कोई ऐसे दो और number हैं ही नहीं जिनकी multiply हम करें और 13 मिल जाएं तो केवल ये दो possible orders बन सकते हैं इसके बाद question 3 देखिए if a matrix has 18 elements एक matrix के पास 18 elements है what are the possible orders it can have तो इसके कितने orders हो सकते हैं आस्ट question की तरह हम जानते हैं कि अगर किसी matrix का order 2 x 3 है तो उसमें 6 elements होंगे अब हमें element दे रखे हैं 18 तो हम ऐसे दो numbers आप choose करते जाएं जिनका product 18 हो जाएं वही इसके possible orders बन जाएंगे for example हम यहां लिखते हैं जैसे solution करते हैं इसका possible orders are हम ऐसा कर लें कि 1 row लें और 18 columns ले लें तो भी order बन जाएगा 18 into 1, 18 rows 1 column इसके बाद 2 into 9, 2 rows 9 columns 9 into 2, 9 rows 2 columns 3 into 6, 3, 6, 18 हो जाएगा 6 into 3, यह हम बना सकते हैं इसके बाद तो कोई और order यहां नहीं बनेगा इसके बाद 9 cross 2 वह हम पहले ही लिख चुके हैं तो यह इसके possible orders यहां पर बनेंगे इसी का next part कह रहा है what if it has 5 elements यानि कि हमें अब जो product चाहिए वो 5 चाहिए तो ऐसे दो नमबर सोचो जिनका product करने पर 5 आ जाए तो ऐसे कोई दो नमबर नहीं होते केवल 1 और 5 को छोड़ करके तो हम लिखेंगे if it has 5 elements possible orders are तो जो possible orders हैं वो क्या हो जाएंगे ज़रा चेक करिए वो हो जाएंगे 1 into 5 5 into 1 ये हमारे पास possible orders होंगे अगर नमबर ऐसा है कि उसको कोई ऐसे दो नमबर नहीं है जो product करें और वो बन जाए तो केवल 1 के साथ ही उसका possible जो pair है वो वहाँ पर बन पाएगा Question 4 देखिए construct a 2 cross 2 matrix A, A, I, J whose elements are given by हमें एक a 2 cross 2 की matrix बनानी है जहाँ पर जो a, I, J है वो है i plus j का square by 2 अब हम 2 cross 2 की general matrix लिख लेते हैं वो होगी a11, a12 a21, a22 अब यदि हमें ये elements अंदर के मिल जाएं तो वो matrix हमें मिल जाएगी इन सब को निकालने के लिए जो rule है वो क्या दे रखा है a, I, J is equal to i plus j का square by 2 यानि यहाँ इन दोनों को add करना पड़ता है उसका square और उसको 2 से divide कर देते हैं जब हम बात कर रहे हैं a11 की तो पहली वाली value है i दूसरे वाली value है z तो यहाँ पर अब हमें इने इसके अंदर put करेंगे तो यह हो जाएगा 1 plus 1 का square by 2 यानि 2 का square is 4 by 2 यहाँ पर आगया 2 a12 is equal to i की जगे 1 रखेंगे j के place पर 2 का square by 2 यानि 3 का square is 9 by 2 a21 निकालेंगे is equal to 2 plus 1 का square by 2 is equal to 9 by 2 3 का square 9 by 2 a22 is equal to 2 plus 2 का square by 2 यानि 4 का square is 16 by 2 that is 8 तो यह सारी value जो बारी बारी यहाँ पुट करनी है और value निकालनी है तो जो matrix है वो क्या आ गई a11 हमारे पास आया 2 a12 आ गया 9 by 2 a21 आ गया 9 by 2 और यह आ गया 8 तो यह वो matrix मिल गई इसका second part क्या है हमारे पास यहाँ पर भी हमें 2 x 2 की ही matrix बनानी है बट उस matrix को बनाने के लिए जो rule है वो अब change हो गया है 2 x 2 की general matrix तो same बनेगी a11 a12 a21 a22 बट इन सभी elements को निकालने के लिए जो rule है वो यह है i upon j यानि i को j से divide करेंगे तो आपको value मिलेगी अब अगर हम a11 निकालेंगे पहले वाली value i दूसरे वाली value j तो 1 upon 1 हो गया 1 a12 निकालेंगे तो 1 upon 2 हो गया 1 by 2 कुछ होई नहीं सकता a21 निकालोगे तो 2 upon 1 is equal to 2 a22 निकालोगे तो 2 upon 2 is equal to 1 यह सारी values हमने निकाल ले in fact इन values को मैं उपर लिखूँ आपके लिए तो ज़रा चेक करिए a21 हम निकालेंगे तो होगा 2 upon 1 और a22 निकालेंगे तो 2 upon 2 is equal to 1 तो जो matrix है वो क्या बन जाएगी a11 हमारे पास आया 1 a12 हमारे पास आगया 1 by 2 a21 आगया 2 और a22 आगया 1 this is our a the required matrix तो rule क्या था? कि i को j से divide करना है और matrix हमें मिल जाएगी now इसका जो third part है वहाँ परदी हमें 2 x 2 की ही matrix निकालनी है बट जो rule है वो क्या है? कि i plus 2 j का square by 2 यानि अगर आप इसके लिए general form लिखोगे matrix की तो वो same है that is 2 x 2 की a11 a12 a21 इस तरीके से अब अगर आप यहाँ पर इनकी values निकाल लेते हैं तो matrix मिल जाएगी और इनकी values निकालने के लिए जो rule है वो क्या है? aij is equal to i plus 2 j का square by 2 तो सबसे पहले निकालते हैं a11 पहले वाली value i दूसरे वाली value j put कर देंगे तो यहाँ हो जाएगा 1 plus 2 into 1 का square by 2 यानि 2 plus 1 is 3 3 का square is 9 by 2 a21 निकालेंगे तो 2 plus 2 into 1 का square by 2 यानि 2 plus 2 is 4 का square 16 by 2 that is 8 यानि 2 निकाल निकालना था a12 हम यहाँ निकाल लेते हैं a12 is 1 plus 2 into 2 का square by 2 तो यह हो गया 4 plus 1 is 5 that is 25 by 2 इसके बाद a22 निकालते हैं तो यह हो जाएगा 2 plus 2 into 2 का square by 2 यानि की 2 to the 4 plus 2 is 6 का square 36 by 2 यह आगया 18 अब इन values को हम यहाँ a के अंदर रखेंगे तो a11 क्या आया है हमारे पास 9 by 2 a12 क्या आया है हमारे पास 25 by 2 a21 क्या आया है हमारे पास 8 आया है a22 आया है 18 तो सारी values हमने पहले solve की और उनकी values यहाँ इस general matrix के अंदर रखते ही हमें required 2 cross 2 की matrix यहाँ मिल गई है question 5 देखिए construct a 3 cross 4 matrix whose elements are given by हमें एक 3 cross 4 की matrix बनानी है जहाँ पर elements को निकालने के लिए जो rule है वो यह दे रखा है सबसे पहले हम general matrix मानेंगे order 3 cross 4 की यानि रोज हमारे पास 3 रहेंगी और column 4 रहेंगे तो a 1 1, a 1 2, a 1 3 column 4 लेने हैं तो a 1 4 इसके बाद a 2 1, a 2 2, a 2 3, a 2 4 इसके बाद a 3 1, a 3 2, a 3 3, a 3 4 यानि columns 4 रखने हैं और रोज आफको 3 रखनी है वहाँ पर अगर यह elements हम यहाँ निकालने तो यह matrix हमें मिल जाएगी और इन elements को निकालने के लिए जो rule है वो क्या दे रखा है a i j is equal to minus 3 i करते हैं उसको j के साथ add करते हैं और उसको 2 से divide कर देते हैं सबसे पहले यह वाला element निकालते हैं a 1 1 इसमें पहले वाली value i दूसरे वाली j यहाँ इसके अंदर रख दो इसे तो यह हो जाएगा 1 by 2 into minus 3 plus 1 यानि यह बन गया minus का 2 और minus के 2 का जो modulus है modulus का काम होता है अंदर से आ रही negative value को positive करना तो 2 upon 2 is 1 आ गया इसके बाद हम a 1 2 निकालेंगे तो 1 upon 2 यहाँ पे आ गया minus 3 into 1 plus का 2 यानि minus 3 plus 2 तो यहाँ पे आ गया minus का 1 that is 1 by 2 a 1 3 1 3 is minus 3 के साथ multiply होगा minus 3 plus 3 is 0 a 1 4 निकालेंगे तो 1 by 2 minus 3 plus 4 is equal to यहाँ गया 1 by 2 अब इसके बाद हम a 2 1 निकालते हैं यहाँ निकालेंगे तो वह जाएगा वान निकालेंगे तो वह होजाएगा 1 by 2 माइनस का 6 प्लस का 2 यानि माइनस का 4 बाई 2 माइनस का 4 मोडिलस से प्लस का 4 बन गया that is 2 ए 2 3 रखेंगे तो 1 बाई 6 माइनस 6 प्लस 3 हो गया यह आगया 3 बाई 2 ए 2 4 निकालेंगे तो 1 बाई 2 माइनस का 6 प्लस का 4 यानि कि ये 2 by 2 आ गया that is 1 हमारे पास now a 3 1 3 1 is equal to 1 by 2 ये 3 वहां रखेंगे तो minus का 9 हो जाएगा और plus का 1 यानि ये minus का 8 plus का 8 by 2 that is 4 हमारे पास आ गया a 3 2 हम निकालेंगे तो वह हमारे पास आ जाएगा 1 by 2 1 by 2 और 3 यहां रखेंगे तो minus का 9 plus का 2 यानि की minus 7 ये plus का 7 by 2 a 3 3 is equal to 1 by 2 minus का 9 plus का 3 is plus का 6 by 2 3 a 3 4 निकालेंगे तो 1 by 2 minus का 9 plus का 4 that is 5 by 2 यहां पे आ गया हमारे पास a सारी वैल्यूस निकल गई यहां पुट करेंगे यह आ गया 1 1 by 2 0 और 1 by 2 यहां पे आ गया 5 by 2 2 3 by 2 1 यहां पे आ गया 4 7 by 2 3 और 5 by 2 तो यह सारी वैल्यूस हमने यहां पुट करके निकाली है और हमें वैल्यूस मिल गई है इसका सेकंड पार्ट है कि यहां पर भी हमें 3 x 4 की ही मेट्रिक्स निकालनी है और उसको निकालने की रिये रूल हमारे पास यह है तो उसकी जनरल फॉर्म हम यहां लिख लेंगे 3 x 4 की जनरल फॉर्म होगी a11, a12, a13, a14 चार कॉलम्स लेने हैं आपको a21, a22, a23, a24 a31, a32, a33, a34 यहां पर यह वैल्यूज हमारे पास आगई 3 रोज, 4 कॉलम्स तो अगर अंदर की यह वैल्यूज हम निकालने तो हमारी मेट्रिक्स हमें मिल जाएगी और इसको निकालने के लिए जो रूल है वो क्या है aij equal है 2i-j के तो सबसे पहले हम निकालते हैं a11 तो यह पहले वाली value i दूसरे वाली j यहां पुट कर देंगे तो यह हो जाएगा 2-1 is 1 a12 निकालोगे तो 2 into 1 minus 2 यानि 0 a13 निकालोगे तो 2-3 is minus 1 a14 निकालोगे तो 2-4 is minus 2 a21 हम निकालेंगे तो 2 into 2 minus 1 यानि 4 minus 1 is 3 a22 हम करेंगे तो 2 into 2 minus 2 यानि यह भी 2 आ गया a23 is 22 is a 4 minus 3 is 1 a24 यानि 2 into 2 minus 4 is equal to 0 किवल वैल्यूज पुट करनी है यहां तो हमेशा 4 मिलेगा 4 minus 1 is 3 2, 1 and 0 now a31 निकालते हैं 3, 1 is 3, 2 जा 6 minus 1 is 5 3, 2 निकालेंगे तो बुट करेंगे तो 6 minus 2 is equal to 4 a33 करेंगे 6 minus 3 is 3 a34 करेंगे 6 minus 4 is equal to 2 तो जो a matrix है वो हमारे पास क्या आ गई वो आ गई 1, 0, minus 1, minus का 2 यहां पे आया a21 is 3, 2, 1, 0 यहाया 5, 4, 3, 2 तो जो rule हमें दे रखा है वहां पर हमें जो elements है उनकी value रखनी है और उनकी value निकाल देनी है जैसे ही हमें elements की value मिल जाएगी हम उसकी values को general form में रख देंगे और हमें जो required matrix है वो मिल जाएगी question 6 देखी find the value of x, y, z from the equation यह दो matrix हमें equal दे रखी है और यहां से x, y, z की value हमें निकालनी है तो हम यह जानते हैं कि जब दो matrix equal होती है तो दो conditions हमारे पास होती है एक तो उनका order same होता है दूसरा उनके corresponding elements equal होते है तो हम यहां लिखेंगे since both the matrix are equal so there corresponding elements are equal तो उनके जो corresponding elements हैं वो क्या होंगे वो equal होंगे यानि जो यह 4 है वो y के equal होगा तो y यहां से आगया 4 जो z है वो 3 के equal होगा so z is equal to 3 and this x is equal to 1 तो हमें यही value निकालनी थी x, y, z यानि केवल compare करके हमें values निकाल देनी है second part है यह दोनों matrix हमें equal दे रखी है तो x, y और z की value निकालनी है वही rule कि दो matrix equal है तो उनके corresponding elements equal होंगे तो हम यहां लिखेंगे since both the matrix are equal are equal so their corresponding elements are equal तो जो इनके corresponding elements है वो क्या होंगे वो equal होंगे यानि कि यहां जो x plus y है वो 6 के equal होगा जो 2 है वो तो 2 के equal ही है 5 plus z जो है वो 5 के equal होगा इसको इधर ले आएंगे तो z is equal to 5 minus 5 यानि z is equal to 0 x, y जो है वो 8 के equal होगा z की value तो हमें यहां मिल गई बट x और y की value निकालने के लिए आप क्या करें कि यहां से y की value in fact हम कहीं कि x की value निकालने तो वो 8 by y आ गई इसको नाम दो first तो यह x की value आप यहां put कर देंगे putting x is equal to 8 by y in first यहां first में put कर देंगे तो यहां आ गया 8 by y plus y is equal to 6 यहां पे आ गया y 8 plus y square is equal to 6 यहां पे ले जाएंगे 8 plus y square is equal to 6y इसको इधर ले आएंगे तो y square minus का 6y plus 8 is equal to 0 अब यहां पर हमें ऐसे दो नमबस चाहिए जिनका product तो हो 8 और add या subtract करने पर minus का 6 बने तो minus के 4 और minus 2 का आप product करोगे तो 8 बन जाएगा और add या subtract करोगे तो minus का 6 बन जाएगा so y square is equal to minus 4y minus का 2y plus 8 is equal to 0 यहां से y common ले लिया तो y minus 4 minus का 2 common ले लिया तो y minus 4 is equal to 0 दोनों मैंसे y minus 4 common ले लेंगे तो दोनों मैंसे y minus 4 common ले लिया तो यहां बचा y minus 2 is equal to 0 दो terms का product 0 तब ही हो सकता है जब या तो y minus 4 0 होगा या फिर y minus 2 0 होगा तो यहां से y की value आ गई 4 और यहां से y की value आ गई 2 यानि y की value हमारे पास यहां पे 2 रहेंगी तो x की value भी 2 में लेंगी अब देखें अगर हमारे पास y जो है वो 2 है तो x क्या है? x है 8 by y 8 by y यानि 8 by 2 is 4 और z है 0 तो आप लिख सकते हो कि if y is equal to 2 x is equal to 4 z is equal to 0 और यदि आप y की value 4 रखोगे if y is equal to 4 तो जो x है वो क्या है? 8 by y यानि 8 by 4 is 2 तो जो x की value है वो 2 आ गई and z तो आपका 0 ही है तो दो case हमारे पास आ रहे है if y is 2, x is 4 अब अगर x 2 है तो y 4 है और z 0 है तो ये दोनों ही इसके answer होंगे क्योंकि y की value हमारे पास यहाँ पे 2 आ रही है और दोनों ही conditions के लिए ये matrix equal हो जाएंगे question 6 देखिए find the values of x, y and z from the following equation इन equations से हमें x, y और z की value निकालनी है दोनों ही जो matrix हैं वो equal है और जब दो matrix equal हों तो हमारे पास उनका order same होता है और corresponding elements equal होते हैं तो हम यही लिखेंगे since both the matrix are equal so their corresponding elements are equal corresponding elements are equal तो यहां जो x plus y plus z है वो 9 के equal हो जाएगा x plus जो z है वो 5 के equal हो जाएगा and y plus z जो है वो 7 के equal हो जाएगा this is 3 तो यहां x, y, z में हमारे पास 3 equations आ गई अब इनको आपस में solve करके हमें x, y और z की value निकालनी है generally तो जो 3 variable की equation है वो काफी बड़ी solve बन जाती है बट यहां एक easy step आप लेंगे first मेंसे जब आप second को subtract करोगे तो x और z कैंसल हो जाएंगे y की value मिल जाएगी first मेंसे third को subtract करोगे तो y और z कैंसल हो जाएंगे x की value मिल जाएगी तो फिर जब x, y की मिल जाएंगी तो उन्हें हम यहां रखके third value निकाल लेंगे तो क्या करने वाले हैं, equation first मैंसे equation 2 को subtract कर दिया, तो यहाँ पे आया x plus y plus z is equal to 9 and यहाँ पे x यहाँ z is equal to 5 और subtract कर दिया, x से x, z से z, यहाँ आ गया y is equal to 4 और first मैंसे third को करेंगे, equation first minus equation 3 तो यहाँ पर है x plus y plus z is equal to 9, this is y plus z is equal to 7, minus minus minus, cancel हो गया, x is equal to 2 अब अपने पास x की value है, y की value है, उन्हें यहाँ first मैं रख देंगे, तो हमें z की value मिल जाएगी putting x is equal to 2 and y is equal to 4 in first, तो क्या हाँ आ जाएगा, देखें, 2 plus 4 और z हमें चाहिए is equal to 9 तो यह हो गया 6, इसको इदर ले आएगे, तो z is equal to 4 minus, 9 minus 6 is 3, तो जो z है वो कितना आ गया, 3 आ गया quite simple approach हमने follow up करी, first मैं से इसको गटाया, तो y मिल गया, first मैं से third को किया, तो x मिल गया, x, y first में डाला, z हमें मिल गया question 7 है, find the value of a, b, c and d from the equation, इन matrices को यूज करके a, b, c and d की value हमें बतानी है क्योंकि दोनों matrix equal हैं, तो उनके corresponding elements यहाँ पर equal होंगे, आप लिखेंगे, since both the matrices are equal so their corresponding elements are equal तो उनके जो corresponding elements हैं, वो क्या होंगे, वो equal होंगे, यानि कि जो a minus b है, वो minus 1 के equal होगा इसे नाम दे दो first, 2a minus b जो है, वो 0 के equal होगा, इसको नाम दिया second 2a plus c जो है, वो 5 के, this is 3 3c plus d है, वो 13 के, this is 4 अब आप quite थोड़ा सा observe करें यहाँ पर, तो a, b, a, b, यानि जो first और second है, वो a और b में equations हैं और ऐसी दो variables की linear equations को आपने 10th class में solve करा है वहाँ substitution, elimination, cross multiplication तीनों में से कोई भी method लगा लो यहाँ minus b, यहाँ minus b, equation first में से equation 2 को subtract कर दो तो a minus b is equal to minus 1, 2a minus b is equal to 0 यह minus, यह plus का हो गया और यह minus cancel हो गया, यहाँ पर आया, minus a is equal to minus 1 which implies a is equal to 1, तो जो a है वो 1 के equal आगया now putting a is equal to 1 in first रख लो या second में रख लो so 1 minus b is equal to minus 1, यहाँ पर आगया तो minus b is equal to minus 2, b is equal to 2 तो जो a है वो 1 आगया, b जो है वो 2 आगया तो अब a और b तो हमें मिल गया, यह a c है, यह c d है तो यहाँ तो कोई method तो हम लगा नहीं सकते क्योंकि दौनों के variables अलग-अलग हैं बट यहाँ a और c है, a की value हमने निकाल ली अगर हम a की value यहाँ रख दें तो c की value मिल जाएगी so putting a is equal to 1 in 3, third में रख देंगे तो 2 into 1 plus c is equal to 5, इसको इधर ले आएगे c is equal to 5 minus 2, c is equal to 3, तो c की value हमें मिल गई यहाँ है 3c plus d, अगर c की value में यहाँ रख दूं तो d की value मिल जाएगी so putting c is equal to 3 in fourth, fourth में रख दिया तो 3 into 3 plus d is equal to 13, this is 9 इधर ले आएगे 13 minus 9, d is equal to 4, तो a, b, c, d की values हमें मिल गई तो आपने देखा की approach क्या follow up कर रहे हैं हम कि यहाँ a, b में equation बनी तो उन्हें solve किया by, हमने by elimination solve गिया है आप substitution use कर सकते हो, across multiplication तो एक बड़ा method बढ़ जाता है so I don't suggest कि आप उसे use करें, elimination is best quick and fast calculation कर पाऊगे, a मिल गया, b मिल गया फिर यहाँ a को रखा तो c मिल गया, यहाँ c को रखा तो d, मतलब series से काम करना है आप easily इन सब की जो values हैं उन्हें निकाल पाएंगे question 8 देखिए a, a, i, j एक matrix है, जिसका order है m cross n is a square matrix if कोई भी matrix, square matrix कब होती है जब उसमें number of rows जो हैं, वो number of columns के equal हो जाएं तो हमारी जो matrix है, वो square matrix बन जाती है यह number of rows हैं, यह number of columns हैं यानि जब m, n के बराबर होगा तो हमारे पास जो matrix है, वो square matrix बनेगे question 9 है which of the given values of x and y make the following pair of matrices equal कौन सा pair इन्हें equal बनाएगा तो हम equal मान के वो x, y की values निकाल लेंगे उसको tick कर देंगे तो यह दोनों equal हैं तो दोनों corresponding elements equal होंगे 3x plus 7 यहां से आगया 0 3x is equal to minus 7 x is equal to minus 7 by 3 यहां से y plus 1 is equal to 8 and y is equal to 7 यहां से भी confirm करेंगे 2 minus 3x is equal to 4 इसको इधर ले आएंगे तो minus 3x is equal to 4 minus 2 minus 3x is equal to 2 x is equal to minus 2 by 3 आप चेक करें तो x की दो values हमारे पास आ रहे हैं जबकि अगर matrices जो है वो equal हैं तो जो भी variable है उनकी value throughout equal होती है तो आप x की value यह लेंगे या free यह लेंगे तो ऐसा तो case possible ही नहीं हो सकता कि दो अलग-अलग values आपको मिल जाएं तो आप क्या कहेंगे कि not possible to find ऐसी हम x y का कोई pair नहीं निकाल पारें जिन के लिए यह equal होंगी Now question 10 है The number of all possible matrices of order 3 x 3 with each entry 0 or 1 0 और 1 के साथ 3 x 3 की कितनी matrix बना सकते हैं Let's say हम उसको A कह रहे हैं तो 3 x 3 की matrix कैसे बनती है उसमें 3 rows और 3 columns हमारे पास होते हैं यानि अगर आप count करो तो total positions कितनी हैं यहाँ पर total positions है 9 यानि 9 positions 9 positions आप fill कर सकते हो और 9 positions पर 0 और 1 entry मतलब element 0 और 1 element आप fill कर सकते हो तो पहली position पर आप 2 कर सकते हो सभी position पर जो choice है वो 2 है आपकी इसको multiply करेंगे तो यानि कितने तरीके से आप कर सकते हो 2 की power 9 यानि कि 512 512 matrices हम बना सकते हैं अगर हम यह arrangement करें तो 512 matrices हम बना सकते हैं आप एक ऐसा करना जितनी position होती है जितनी entries हैं जितने elements हैं आपके पास प्लस जितनी position है तो आपको वो matrix मिल जाती है जितनी matrices आप बना सकते हैं elements की power जितनी positions है अब positions भी change हो सकती है और elements भी यहाँ पर change हो सकते है